हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Genus Power Infrastructure Ltd से रिलेटेड। कंपनी क्या कर रही है, क्या इसका विजन है, ओके, उन सब चीज़ों से रिलेटेड भी बातें करेंगे, एज वेल एज कंपनी में चल क्या रहा है, फंडामेंटल टेक्निकल से रिलेटेड बातें करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि एक आइडिया लगता हुआ नजर आए आपको कि हम क्यों बात कर रहे हैं शेयर से रिलेटेड, क्या एक बेहतरीन शेयर है या नहीं है, ओके, आपको क्या करना चाहिए वो भी एक आइडिया आपको लगता हुआ नजर आएगा। सबसे पहली बात तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट फॉर नॉलेज पर्पज ये वीडियोस पूरी की पूरी बनाई जा रही है, जस्ट एक एनालिसिस आपके सामने रखी जा रही है। आपको अच्छी लगे तो आप उस तरीके से लीजिएगा, बेकार लगे तो उस तरीके से लीजिएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि चीज़ें समझ में आए। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am SMALLCAP INVESTOR, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना और चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है। और सीखने के लिए क्या करना है, सीखने के लिए सबसे पहले वीडियोस है, जाके वीडियोस को देखोगे तो आपको आइडिया लगता हुआ नजर आएगा कि किस चीज़ से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, वो पूरा एक आइडिया लगेगा। दूसरी बात, अगर किसी को, अ, बारीकियां सीखनी है STOCK MARKET की और सीखना है कि क्यों, क्या, कैसे, किस लिए, ठीक है ना, कौन से शेयर भागते हैं, कब भागते हैं, क्यों भागते हैं, किस लिए भागते हैं, वो सब जानना है तो यहाँ पर आपके लिए एक कोर्स डिजाइन किया हुआ है, ठीक है, जहाँ पर basics to advance technical research, fundamental कब लेना है, कब बेचना है। बीस हजार रुपये का कोर्स है, एक जनवरी 2024 से ये कोर्स पच्चीस हजार रुपये का हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह हजार से शुरुआत करी थी, अब बीस हजार चल रहा है और एक, अ, जनवरी से पच्चीस हजार। बट, अ, पैसों को मत देखना क्योंकि इसमें जो नॉलेज मिलेगी ना आपको, अ, मुझे नहीं लगता कि आपको फिर उसके बाद पीछे मुड़ के देखने की जरूरत पड़ेगी। इसके बाद छह महीने से एक साल का एक्सपीरियंस मार्केट का कि मार्केट किस तरीके से बिहेव करती है और जो हम पढ़ाएँगे उसको उसमें अप्लाई करके देखना, ठीक है, तो आपको यहाँ पर पूरा का पूरा आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से काम होता है। ऑनलाइन नोट्स दिए जाएँगे, खुद की स्ट्रेटेजी है वो यहाँ पर आपको बताई जाएगी। इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस कोर्स है, इस कोर्स को यहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हो। और अगर किसी को साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो बड़ा है, तो इन नंबरों पे नोट कर लीजिए, ठीक है। इन्हीं पे ही आपको व्हाट्सअप कॉल मैसेज करना है, पूछना है, जस्ट पूछने का कोई पैसा नहीं लगता, आपको ही पता है। सिंपली आप देख सकते हो कि हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Genus Power Infrastructure Ltd की बात करें तो 1992 में ये इनकॉर्पोरेट हुई थी and is part of the Kailash group, ठीक है। It is engage in the manufacturing and providing metering and metering solution and undertaking engineering, construction and contracts on a turnkey basis. Core sorry turnkey basis and core business division. It also undertakes strategy investment activities. तो कंपनी कर क्या रही है? कंपनी जो आपके घरों पर मीटर लगे रहते हैं बिजली के, ठीक है ना, मोस्टली वो बनाने में, वो लगाने में यहाँ पर काम करती हुई नजर आ रही है। और आप देख भी रहे हो कि यहाँ पर लोग इंफ्रास्ट्रक्चर में कितना पैसा लगा रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है ये आ, मीटर तो लगेंगे ही लगेंगे। और दूसरी बात बात करें तो अलग-अलग जगह से यहाँ पर अलग-अलग ऑर्डर्स मिलते हुए नजर आ रहे हैं। बार-बार कोई ना कोई ने ऑर्डर दे देता है कि यहाँ पर आप लगाइए, ठीक है, यूपी में अलग से ऑर्डर मिले हैं, अलग-अलग जगह से इन्हें अच्छे खासे यहाँ पर ऑर्डर मिलते हुए नजर आए। आप कभी यहाँ पर जाएँगे गूगल पे और यहाँ देखेंगे ना Genus power, okay, order order ही देखेंगे, ऑर्डर लिख दीजिएगा तो आपको एक पूरा का पूरा आइडिया लगेगा। यहाँ पर और न्यूज़ पर चले जाइएगा तो यहाँ पर देखिए meter order worth rupees thirty one thousand है ना, एक महीने पहले, सॉरी थर्टी वन हंड्रेड, एक महीने पहले यहाँ पर ये ऑर्डर मिला था, ठीक है ना। यहाँ इससे पहले एक और ऑर्डर मिला था इन्हें आठ अगस्त 2023 को बाईस सौ करोड़ रुपए के आसपास का। तो इस तरीके के ऑर्डर इन्हें मिलते रहते हैं। तो शेयर की बात करें, अभी यहाँ पर लगा रहे काम प्रोसेस में चल रहे हैं और इसके बाद आगे चल के आप देखोगे उसका इम्पैक्ट इनकी बैलेंस शीट पे आता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। अब आगे और बात करते हैं तो यहाँ पर हम बात करें आ, ये इनके प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में ये चीजें है ही है, आप एक बार जाके इन्हें देख सकते हैं। एक बार इनकी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं ताकि एक पूरा आइडिया लगता हुआ नजर आए कि Genus Power इंफ्रास्ट्रक्चर में भी काम करती है, इनोवेशन में भी काम करती है, जिसमें सोलर पीवी पैनल्स वगैरह से रिलेटेड, बैटरी से रिलेटेड काम इनके चलते हुए नजर आते हैं। और एक यहाँ पर Power इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब meter, energy meter, smart grid और स्मार्ट मीटर, ये इन सब चीज़ों में काम करती हुई नजर आती है। तो इनकी वेबसाइट पर जाके एक बार इनकी विजिट कर लीजिए, देख लीजिए इन दोनों वेबसाइट को, तो एक आइडिया लगता हुआ नजर आ जाएगा कि आ, आ, कि एग्जैक्टली यहाँ पर चल क्या रहा है, ठीक है ना। आप यहाँ पर एक्सप्लोर कर सकते हो, देख सकते हो कि यहाँ पर एग्जैक्टली किस तरीके का काम होता है। आगे बढ़ेंगे क्योंकि लंबी वीडियो हो जाएगी अगर हम एक एक चीज को डिस्कस करने लग गए तो। मार्केट कैप की बात करें, छह हजार रुपए की, छह हजार करोड़ की मार्केट कैप है और ये इसे स्मॉल कैप कहते हैं। और हम बात करें तो हमारे चैनल का नाम ही I am SMALLCAP INVESTOR है, तो हम ऐसे ही छोटे शेयर से रिलेटेड बातें करते हैं, इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पी की बात करें 73 का, इंडस्ट्री का पी 52 का। अब काफी लोग कहेंगे 73 का पी है, महँगा पी है, हाँ, नहीं लेना चाहिए या लेना चाहिए, जो भी आप लोग कहते हो, ठीक है। तो मैं उससे रिलेटेड बातें नहीं करूंगा और मैं आपसे को बताऊंगा पी के बेस पे कभी काम नहीं करते। पी ज़्यादा है तो नहीं भागेगा, पी कम है तो भाग जाएगा या नहीं भागेगा, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। तो ये एक मिथ है, इसे थोड़ा सा दूर रखिए। प्लेजिंग की बात करें, 61% की प्लेजिंग है जो कि एक नेगेटिव पॉइंट है। 25% तक की प्लेजिंग ओके मानते हैं, उससे ऊपर यहाँ पर थोड़ा सा नेगेटिव मानते हैं, बट स्टिल प्लेजिंग को भी साइड में रखते हैं। डेट की बात करें, उनतीस परसेंट का डेट है। आर ओ सी आर ओ ई कुछ खास नहीं है, ठीक है ना। तो लॉन्ग टर्म के विजन से इस शेयर को बिल्कुल मत देखिएगा, ठीक है। 290 का हाई लगाया था, दो छत्तीस रुपए पे ये शेयर चल रहा है, 58 का इंट्रिंसिक वैल्यू है और एक रुपये की यहाँ पर फेस वैल्यू यहाँ पर नजर आती है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो स्मॉल कैप शेयर है, तो स्मॉल कैप शेयर किस तरीके से बिहेव करते हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं। जब भागते हैं तो अच्छा भागते हैं, जब गिरते हैं उसी तरीके से गिरते हुए नजर आते हैं। तो अगर आ, लेने की सोच रहे हैं तो इस एक्टिविटी को थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जब भागता है तो अच्छा भागता है, बट गिरता है तो उसी तरीके से गिरता हुआ भी नजर आता है। बट ये भी याद रखिएगा कि एक न्यूज़ मैंने आपको बताई थी, उसका इम्पैक्ट आने वाले टाइम में वो भी दिखाई दे सकता है, ठीक है। तो सब तरीके से आपको क्या रहना है, तैयार रहना है। ये क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए कंपनी के रिजल्ट आए थे इस बार के सितंबर के, तो आप देखेंगे तो ईयरली बेसिस पे कंपनी की सेल्स बढ़ी है, ठीक है। क्वार्टरली बेस पे थोड़ी सी कम है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे वो भी यहाँ पर ज़्यादा है, एज वेल एज मार्जिन देखेंगे वो भी यहाँ पर ज़्यादा है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी का नेट प्रॉफिट वो भी अच्छा खासा यहाँ पर दिखाई देता है, okay. Just because of other income यहाँ पर इनका नेट प्रॉफिट ज़्यादा दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। ईपीएस यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई है और अच्छा खासा हम बात करें तो ओवरऑल मुझे अभी फिलहाल की रेट में ठीक ठाक नजर आता है। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आप देखोगे तो ईयरली बेस पे कुछ ऐसा खास परफॉर्मेंस दिखाई नहीं देता, 2016 से सेम रेंज में काम करता हुआ ये एक शेयर नजर आता है। बट एक पॉइंट मैं अगेन बार बार आपको रिपीट कर रहा हूँ, ये चीजें देखिएगा कि इन्हें एक बड़े बड़े ऑर्डर मिले हैं तो इनका कुछ ना कुछ सिग्निफिकेंट सिग्निफिकेंस हो सकता है, ठीक है ना, और उसका इम्पैक्ट एक देखा जा सकता है आने वाले टाइम में, पहली बात। दूसरी बात, स्मॉल कैप शेयर है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। नेट शेयर की, नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो भी यहाँ पर देखेंगे, ठीक है ना, आप बीच में कम था, अब दोबारा यहाँ पर अच्छा खासा आता हुआ दिखाई दे रहा है। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स कंपनी के पास अच्छे खासे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, बोरिंग थोड़ी सी है कंपनी की, वर्किंग प्रोग्रेस में 4 करोड़ रुपए ही लगा रखे हैं, इन्वेस्टमेंट तीन सौ इकतीस और कैश की बात करें दो सौ इक्यासी करोड़ रुपए का इनके पास कैश है, ठीक है। एज वेल एज यहाँ पर आप देखोगे डिविडेंड, कंपनी डिविडेंड देती हुई नजर आती है। मर्जर ए वन रेशो वन का 2014 में मर्जर भी हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे फेस वैल्यू स्प्लिट भी यहाँ पर मिलता हुआ नजर आया, तो वो यहाँ पर होता रहता है। डी मर्जर हुआ है जीनस पेपर का जीनस बोर्ड के साथ। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो आपको पता चलेगा प्रमोटर्स के यहाँ 50% के शेयर है, जिसमें से 61% के इन्होंने प्लेस कर रखे हैं, ठीक है। एफ I की बात करें तो एफ I यहाँ पर 2.5% है। डी I की बात करें तो डी I five point four four percent है, डी I यहाँ पर थोड़ी सी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। पब्लिक की बात करें 41.77% के शेयर है, बट उनमें भी कुछ लोगों ने यहाँ पर जो एच एच एन आईज होते हैं, ठीक है, एच यू एफ होते हैं, उन्होंने यहाँ पर ये शेयर लेके कुछ अच्छी खासी क्वांटिटी लेके रख रखी है। नवंबर में ही अनुज अग्रवाल, मोनिश अग्रवाल ने यहाँ पर प्रमोटर है, ओके, ग्यारह सौ ग्यारह सौ क्वांटिटी यहाँ पर थोड़ी सी खरीदी है, वो खरीदते रहते हैं, बेचते रहते हैं। सिंपल अग्रवाल ने यहाँ पर लगभग 3 लाख क्वांटिटी यहाँ पर 280 के भाव पे बेची हुई थी, जिसकी वजह से शेयर यहाँ पर अभी आप देखोगे, दिखाऊंगा चार्ट पे तो नीचे आता हुआ दिखाई दिया। प्रमोटर्स इससे पहले यहाँ पर अच्छी खासी बाइंग कर चुके हैं। बल्क डील की बात करें वो यहाँ पर होती रहती है, वो आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर और चीज़ों से रिलेटेड, चार्ट से रिलेटेड। तो फाइनेंस की बात करें यहाँ पर और बैलेंस शीट की बात करें तो बैलेंस शीट क्या है, अच्छी यहाँ पर नजर आती है, ठीक है। और यहाँ पर ओवरऑल हम देखें ठीक है ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे ऑर्डर वगैरह भी है अच्छे खासे, तो आगे चल के यहाँ पर इम्पैक्ट देखा जा सकता है किलर, इस चीज को याद देखिएगा। अब बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहा है, ठीक है। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am SMALLCAP INVESTOR को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, वीडियो जाके देखनी है, सीखना है, सीखेंगे तो पैसा बनेगा ही। और सीखने के लिए कोर्स है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबर को सेव कर लीजिए, कोर्स की डिटेल्स ले लीजिए, एज वेल एज किसी को साथ में काम करना है तो वो यहाँ पर आ, इन नंबरों पे कांटेक्ट करके हमसे बात कर सकता है। पोर्टफोलियो साइज चार पाँच लाख का मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चार्ट की बात करें तो चार्ट में आप देख सकते हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक 84 से लेके लगभग 281 तक, ठीक है, लगभग मोर देन थ्री टाइम्स यहाँ पर शेयर होता हुआ नजर आया। एक मुफ्त रैली होती हुई नजर आई, छह सात महीने में शेयर यहाँ पर इतना भागा है। और जब इतना भाग जाता है ना शेयर, तो उसके बाद थोड़ी सी गिरावट और कंसोलिडेशन लाजमी होता है, ठीक है ना। इस चीज को याद रखिएगा, ये मत सोचिएगा कि शेयर में तेजी खत्म हो गई है, और ना ये भी मत सोचिएगा कि शेयर में गिरावट हो गई है, ठीक है। थोड़ा सा नेगेटिव चार्ट दिखाई देता है, ठीक है, बट स्टिल मैं आपको कुछ चीजें बताऊंगा चार्ट से रिलेटेड, उस पर आपको क्या करना है, ध्यान देना है। तो सबसे पहली बात, अगर कोई यहाँ पर इस शेयर को यहाँ पर खरीदने के बारे में सोच रहा है, ठीक है, तो सबसे पहले एक स्टॉप लॉस ये याद रखिएगा कि बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अपने लेवल्स में आपको बता रहा हूँ, टेक्निकल बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो। कोई खरीदने की सोच रहा है, एक स्टॉप लॉस जरूर लगा लीजिएगा दो सौ उनतीस रुपए, दो सौ अट्ठाईस रुपए के आसपास, ठीक है। अगर यहाँ से नीचे गिरा तो यहाँ पर से निकल जाइएगा। दूसरा, दूसरा आप ये शेयर को यहाँ पर एग्जैक्ट कब खरीदना चाहिए, ऐसा भी नहीं है कि बॉटम पे खरीद लो और टॉप पे बेचो, ऐसा कोई नहीं कर पाता। तो यहाँ पर एग्रेसिव बाइंग करने की जरूरत नहीं है। आपको अगर खरीदना भी है तो यहाँ पर एक दो सौ पैंसठ छियासठ के ऊपर निकले तो खरीदिएगा। और सबसे अच्छा लेवल रहेगा जब ये दो सौ अस्सी, दो सौ नब्बे रुपए का लेवल ये निकालेगा ये वाला, ठीक है ना। तो इस शेयर में एक तेजी होती हुई दिखाई दे सकती है दूसरी राउंड ऑफ, बट मुझे लगता है अभी ये रेंज है जो नीचे की रेंज ये हो गई दो सौ तीस, ऊपर की रेंज होगी दो सौ नब्बे, लगभग लगभग बीस परसेंट के आसपास की ये, अगर हम देखें, ठीक है ना, गिरावट अगर हम देखते हैं लगभग बीस परसेंट गिरावट है, नॉर्मल गिरावट होती है। स्टेज टू में शेयर है, स्टेज टू में बीस परसेंट गिरावट को नॉर्मल गिरावट मानते हैं। एक रेंज में अब ये चलता हुआ नजर आएगा, ठीक है। और अब ये इस क्वार्टर तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर मूवमेंट होगी, हो, जो होगी तो यहाँ तक की मूवमेंट हो सकती है दस बीस तीस परसेंट की, उससे ज़्यादा मूवमेंट एक्सपेक्ट मुझे है नहीं। हाँ, अगले क्वार्टर के जब रिजल्ट आएंगे, ठीक है, और शायद जब तक यहाँ पर इस न्यूज़ का जो इम्पैक्ट है वो यहाँ पर इनके नंबर्स पे दिखाई देगा, उस टाइम ये शेयर में एक दोबारा तेजी हो सकती है और ये शेयर दोबारा उस जगह पर जा सकता है जहां पर मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ, ठीक है ना। यहाँ से भी डबल हो सकता है, बट अभी नहीं होगा, इस चीज को याद रखिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो। मुझे यहाँ पर एक प्योर कंसोलिडेशन कुछ टाइम के लिए यहाँ पर दिखाई देता है, ठीक है। एग्रेसिवली यहाँ पर जाना नहीं है, बहुत सारे स्टॉक्स है जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, उनकी तरफ आप यहाँ पर देख सकते हो, बट बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करे, चीजों को सीखे। और अगर जिन्होंने टॉप पे ले रखा है वो क्या कर सकते हैं, वो यहाँ पर या तो वेट कर सकते हैं और इस लेवल को तोड़े तो निकल के सोच सकते हैं, बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके। अगर चीजें यहाँ से गिरी तो फिर इनका सपोर्ट कहाँ पर आता है, फिर सपोर्ट आता है 195 और 180 के आसपास, तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much, God bless.